स्वागत है दोस्तों Excellent Classes में। Excellent Classes की तरफ से मैं hariomgupta आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और यहां पर environment का एक इंपॉर्टेंट वीडियो जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और वो क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो निम्नलिखित में से बाल विवाह का एक प्रमुख कारण नहीं है। तो आपको मैं बता दूं कि बाल विवाह और यहाँ पर बहुत सी ऐसी कुप्रथाएं हमारी समाज में रही हैं जिससे हमारा समाज आगे नहीं बढ़ पाया है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि बाल विवाह का कारण क्या नहीं है। तो आपको मैं बता दूं कि बाल विवाह बच्चों की छोटे उम्र में जब वो मैच्योर नहीं होते हैं, उस एज में जब उनकी शादी कर दी जाती है तो वो विभिन्न प्रकार के उनका जो डेवलपमेंट होता है वो पूरी तरह से नहीं हो पाता है। और यहाँ पर बाल विवाह का कारण जो है दोस्तों अशिक्षा है, हिंदू धर्मशास्त्र आप मान सकते हैं, और स्त्रियों की जो वर्तमान निम्न दशा है उसका भी कहीं ना कहीं कारण क्या है, उसका भी वर्तमान कारण बाल विवाह है। लेकिन शिक्षा इसके क्षेत्र में अच्छा कार्य करती है, शिक्षित व्यक्ति बाल विवाह को आप विरोध करता है। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा यहां पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पर चलते हैं और यहां पर हम बात कर रहे हैं फूड चेन के बारे में, खाद्य श्रृंखला के बारे में। हरे पौधे प्रकृति में हैं, क्या हैं? तो चलिए सबसे पहले मैं एक सिस्टम दिखाता हूं कि हरे पौधे सिर्फ हमें देते हैं, हमसे कुछ लेते नहीं है। वो अपना भोजन किस प्रकार से बनाते हैं? बेसिकली यहां पर जो प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस की जो क्रिया होती है वो सूर्य के प्रकाश में कार्बन डाइऑक्साइड पौधा लेता है और मिनरल्स एंड वाटर भूमि से मिलते हैं, और इन सब की उपस्थिति में भोजन अपने भोजन का निर्माण करते हैं, हमें फल ऑक्सीजन सभी प्रदान करते हैं। तो हरे पौधे प्रकृति में क्या है, उत्पादक हैं, उपभोक्ता नहीं है। वो कुछ भी हमसे लेते नहीं है, हमें सब कुछ देते ही देते हैं। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्त, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, उत्पादक। यहां पर चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पर चलते हैं। वर्तमान में हम बात कर रहे हैं दादा दादी बच्चों के विकास में किस प्रकार से सहायक होते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं एक इमेज के माध्यम से आपको ये समझाना चाहता हूं कि बच्चों के जीवन में दादा दादी का महत्व किस प्रकार से है। तो दादा दादी बच्चों का ना केवल शारीरिक विकास के साथ साथ उनका नैतिक विकास किस तरह से, हमें किसके सामने पेश आना चाहिए, हमारे नैतिक मूल्य क्या होने चाहिए, यह सब हमें बड़े बूढ़ों के साथ बैठकर ही इस चीज का ज्ञान होता है। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दादा दादी बच्चों के विकास के नैतिक सहायक, नैतिक विकास के लिए महत्वपूर्ण है, नैतिक विकास में सहायक है। राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा यहां पर। क्वेश्चन नंबर फोर लेते हैं, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? दिए गए ऑप्शंस में से एक राइट ऑप्शन चुनना है। तो सबसे पहले मैं आपको इमेज के माध्यम से समझाना चाहूँगा कि ना केवल अंडा ही या कोई भी मांसाहारी भोजन ही जरूरी नहीं है हमारे शरीर के प्रोटीन की पूर्ति के लिए, विभिन्न प्रकार के शाकाहारी भोजन से हम अपने शरीर को कम से कम टॉक्सिक चीजों को इन्वॉल्व करते हुए, क्योंकि जब हम मांस इत्यादि का सेवन करते हैं तो हमारी बॉडी उसको पचाने में विभिन्न प्रकार के टॉक्सिक भी जनरेट करती है, जबकि हम शाकाहारी और आसान जिनकी फूड चेन बहुत आसानी से टूट जाती है, हमारा शरीर आसानी से एब्जॉर्ब कर सकता है। तो आपको मैं बताऊं कि जो डेयरी प्रोडक्ट है जैसे दूध, पनीर, लस्सी, दही इत्यादि प्रोटीन के बहुत अच्छे ऑप्शन हैं। भुना हुआ चना और मसालेदार बादाम अथवा काजू भी इसका एक अच्छा ऑप्शन माना जा सकता है। तो यहां पर सबसे अच्छे स्रोत के बारे में बात करें तो यहां पर सबसे अच्छा स्रोत क्या होगा? दूध। दूध हमारे शरीर में कैल्शियम के साथ साथ प्रोटीन की भरपाई करता है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच पर चलते हैं। सड़क पर संकेतिक चिन्ह क्यों लगाए जाते हैं? जो आप जब सड़क पर ट्रैवल करते हैं दोस्तों तो डिफरेंट टाइप के आप सिग्नल्स देखते होंगे, ब्रेकर का सिग्नल, टर्न का सिग्नल और यहां पर स्पीड का जो कॉशन होता है वो सब हम देख सकते हैं। तो ये चिन्ह क्यों लगाए जाते हैं इसके बारे में आपको बता दूं। आप देख पा रहे होंगे, आपने इमेज में देख पा रहे होंगे यातायात के विभिन्न आपको सिग्नल्स मैंने दिखाए हैं। एक स्पीड जिस पे लिखी होती है स्पीड कॉशन होता है, स्पीड, और हमें जब रुकना होता तो रेड सिग्नल, ग्रीन सिग्नल, इस प्रकार से बहुत से सिग्नल्स आप देख पा रहे होंगे, टर्न का सिग्नल। तो बेसिकली ये क्या होता है, हमारे मार्गदर्शन के लिए ये लगाए जाते हैं, अर्थात हम सही तरीके से, सुरक्षित तरीके से सड़क पर अपनी यात्रा पूरी कर सकें। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहां पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से कौन सा अजैविक पदार्थ है? ऐसा पदार्थ जो हमारी प्रकृति में स्वतः ही जन्म नहीं लेता है, अर्थात वो अपने संतान की उत्पत्ति नहीं कर सकता है। प्रकृति में कार्बनिक जो हमारे ऑर्गेनिक मटेरियल्स होते हैं, जो प्रकृति अपने आप उन्हें जनरेट करती है, जन्म देती है, और जो सिंथेटिक मटेरियल्स होते हैं जिनको इंसान ने बनाया है, या वो पदार्थ जिनमें कोई जीवन नहीं है, वो अजैविक पदार्थ कहलाते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि प्लास्टिक और कांच, जैसे कि मैंने आपको इमेज के माध्यम से भी समझाने की कोशिश की है, कांच और प्लास्टिक ह्यूमन मेड मटेरियल हैं और ये अजैविक पदार्थ हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा यहां पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स का right answer option number C होगा। Option number C is correct here. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पर चलते हैं। अच्छे स्वास्थ्य के लिए क्या आवश्यक है? तो ये तो बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है कि अगर हम अच्छे स्वस्थ जीवन व्यतीत करना चाहते हैं तो हमें संतुलित भोजन करना चाहिए, नियमित रूप से व्यायाम करना चाहिए और डॉक्टरी जांच के लिए हमें बार-बार जाना चाहिए, अर्थात हमारे शरीर में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। लेकिन मैं आपको यहां पर थोड़ा सा संतुलित भोजन को विस्तार से समझाना चाहता हूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं कि हमें क्या ज्यादा खाना चाहिए और क्या कम से कम खाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं आलू, और चावल से बने हुए प्रोडक्ट, ब्रेड इत्यादि हम जो रोटी बोलते हैं जिसको, वो हम दिन में खा सकते हैं, दिन में चार से पांच बार। यहां पर जो फल हैं, फल को हम सुबह शाम या दोपहर में सेवन कर सकते हैं। मांस इत्यादि का पूरे दिन में दो या तीन बार सेवन कर सकते हैं। और आपको सबसे कम अपने भोजन में रखना है तो वो है फैट, तेल, चीनी और नमक। ये हमारे भोजन को स्वादिष्ट तो बनाती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इन्हें स्लो पॉइजन माना जाता है, चाहे वो नमक हो, चाहे चीनी हो या तेल हो। हमारे शरीर को स्लो पॉइजन अर्थात धीमे धीमे करके बीमार करती हैं, चाहे बीएलडीएल हो या एलडीएल हो, ये सभी इन्हीं वसा और तेल इत्यादि से जनरेट होता है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का right answer option number D होगा यहां पर। क्वेश्चन नंबर नाइन पर चलते हैं। पौधा खाना बनाने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? ये क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, आपको और मैं डिटेल से बताना चाहता हूं। ये पौधा है, ये पौधा अपना भोजन हरी पत्तियों में किस प्रकार से बनाता है और ये पौधे किस प्रकार से अपने भोजन के साथ साथ विभिन्न प्रकार के शाकाहारी जीवों के लिए भी भोजन प्रदान करते हैं। आप देख सकते हैं कि भूमि से ये जल और मिनरल्स अर्थात खनिज लवण जमीन से अवशोषित करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड अपने भोजन में अवशोषित करते हैं, सूर्य का प्रकाश इनके भोजन बनाने के लिए जरूरी होता है। इस क्रिया को कहते हैं प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस की क्रिया। और यहां पर खाना बनाने के लिए गैस का नाम पूछा गया है तो कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित करता है और ऑक्सीजन जनरेट करता है। इसीलिए कहा जाता है कि हमें अपने पृथ्वी को बचाए रखने के लिए अधिक से अधिक पौधे लगाने चाहिए, क्योंकि जनसंख्या बहुत ज्यादा बढ़ जाने के कारण कार्बन इमिशन बढ़ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगातार बढ़ती जा रही है। ऑक्सीजन को मेंटेन करने के लिए हमें पौधों को अधिक से अधिक लगाना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन पर चलते हैं। गंदा पानी पीने से कौन सा रोग होता है? तो गंदा पानी पीने से हमारे आंत में संक्रमण अर्थात इंफेक्शन हो जाता है और इससे डायरिया या दस्त जैसी बीमारी जनरेट होती है, पैदा हो जाती है हमारे पेट में, और उसका जो बैक्टीरिया होता है वो हमारे आंत में भोजन को सड़ाना शुरू करता है और हमारी आंत बार-बार उस मटेरियल्स को बाहर निकालती है और इससे डायरिया या दस्त नामक बीमारी हो जाती है। और ये बीमारी होती कैसे है? गंदा पानी हमारे शरीर में जब प्रवेश कर जाता है, हम गलती बस गंदा पानी पी लेते हैं तो हमारे शरीर के बीमार होने की संभावना अत्यधिक हो जाती है। क्वेश्चन नंबर टेन पर चलते हैं दोस्तों। निम्न में से कौन सी एक प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो मैं आपको बता दूं कि ऐसी आपदाएं जो प्रकृति के द्वारा जनरेट होती हैं, जैसे कि बाढ़ अत्यधिक वर्षा से होती है, सुनामी होती है समुद्र के अंदर भूकंप आने से, चक्रवात होती है लो प्रेशर टाइड उत्पन्न होने से। लेकिन युद्ध जो है वो प्राकृतिक आपदा नहीं है। युद्ध जो है वो विभिन्न देशों के आपसी मतभेद और मनमुटाव के कारण युद्ध यहां पर शुरू होते हैं। ये प्राकृतिक आपदा में नहीं गिना जा सकता है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी।
क्वेश्चन नंबर 11 पर चलते हैं। पर्यावरण में अवांछनीय परिवर्तन करने में कौन सा संकट उत्पन्न होने लगा है? अवांछनीय अर्थात जो हमें नहीं चाहिए है। तो मैं आपको बता दूं कि जो हमारा इकोसिस्टम है, पारिस्थितिकी संकट है, वो बेसिकली पर्यावरण में अवांछीय परिवर्तन करने के कारण ये संकट उत्पन्न होने लगा है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा यहां पर ऑप्शन नंबर बी हमारा यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 12 आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आलू क्या है? तो आलू बेसिकली तना है और ये कंद फैमिली से आता है। आलू तना है और इसको बेसिकली कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत माना जाता है और कार्बोहाइड्रेट के साथ साथ आलू में जटिल शर्कराएं होती हैं जो कि हमारे शरीर के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number 13 पर चलते हैं। श्रव्य सामग्री का उदाहरण है। श्रव्य अर्थात जिसे सुना जा सके। तो ग्रामोफोन एक ऐसा डिवाइस है जिसे हम सुन सकते हैं, उससे ऑडियोबल सिग्नल जनरेट होता है जो हम सुन सकते हैं। श्यामपट, ब्लैक बोर्ड, उस पर लिखा जा सकता है और सूचना पटल जिसे इंफॉर्मेशन बोर्ड कहते हैं उस पर भी नोटिस चिपकाया जाता है। बुक होती है उस पर भी लिखा हुआ हम पढ़ते हैं, लेकिन ग्रामोफोन ऑडियो सिग्नल जनरेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 पर चलते हैं। पीसीओ, आपने मोबाइल फोन ने तो इनका अस्तित्व ही खत्म कर दिया है और इनका नाम है public calling office, PCO. Question number 15 पर चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एजुकेशन डे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शिक्षक दिवस और विश्व साक्षरता दिवस 8 सितंबर को मनाया जाता है। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यहां पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 16 पर चलते हैं। निम्न में से कौन सा आसन जो हमारी योग आसन की क्रिया है उसमें मधुमेह रोग अर्थात डायबिटीज को कंट्रोल किया जा सकता है? और आपको मैं बता दूं कि कपालभाति, कपालभाति बेसिकली एक आसन है जिससे मधुमेह, डायबिटीज से ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल किया जा सकता है। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी हमारा यहां पर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 के बाद क्वेश्चन नंबर 17 पर चलते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो आपको मैं यहां पर बता दूं कि जो हमारा नेशनल हाईवे 75 है वो मध्य प्रदेश का सबसे छोटा हाईवे है और इसकी लंबाई के बारे में बात करें तो इसकी लंबाई महज 9 किलोमीटर है। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B. Question number 18 पर चलते हैं। खरपतवार वाले पौधे फसल पौधों में स्पर्धा करते हैं। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि खरपतवार हमारे खेतों में जब होती है तो जो हम अपना अन्न बोते हैं खेतों में दोस्तों, तो उस समय उसके जो पोषक तत्व हैं वो खरपतवार लेना शुरू कर देती है। एक कॉम्पिटिटिव माहौल तैयार होता है। जो हम पौधा अपनी फसल के लिए डालते हैं वो फसल ना होकर खरपतवार होने लगती है, जिसलिए स्थान पोषण प्रकाश के लिए यहां पर प्रतिस्पर्धा शुरू होती है।
क्वेश्चन नंबर 18 के बाद क्वेश्चन नंबर 19 पर आते हैं। निम्नलिखित में से सामाजिक जीवन का आधार क्या है? तो आपको मैं बता दूं कि सामाजिक जीवन में सोशल लाइफ के लिए बहुत जरूरी है कि हम किसी को भी किसी प्रकार की हानि ना पहुंचाएं। हमें एक डिसिप्लिन में रहना चाहिए, सामाजिक नियमों का भली भांति पालन करना चाहिए, एक दूसरे के सहयोग की भावना होनी चाहिए और एक दूसरे के प्रति टॉलरेंस होना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति का कोई विशेष धर्म है, सपोज दैट कोई मुस्लिम धर्म में से है तो सुबह 5 बजे अजान करता है, किसी के मंदिर में आरती होती है तो किसी के गुरुद्वारे में पूजा होती है, कुछ भी होता है तो आपको दूसरे धर्मों के प्रति भी टॉलरेट होना चाहिए, तभी जाके एक अच्छे सामाजिक जीवन की आप परिकल्पना कर सकते हैं। तो यहां पर right answer option number D हो जाएगा। और यह है क्वेश्चन नंबर 20 जिसमें पूछा गया कि भारत की उन्नति में प्रतिरोध क्या है, कौन-कौन से ऐसे प्रतिरोध हैं, कौन-कौन से ऐसे अवरोध हैं जिससे भारत की समाज उन्नति नहीं कर पा रही है। तो बहुत सी ऐसी कुरीतियां हैं जो आप कहें कि कई वर्षों से चली आ रही हैं हमारी समाज में, चाहे बात करें जाति प्रथा के बारे में, चाहे दहेज प्रथा के बारे में या बाल विवाह, बहुत सी ऐसी कुरीतियां हैं जिसके कारण से भारत का समाज एक उन्नत नहीं हो पा रहा है, ये उसमें अवरोध का काम कर रहे हैं। तो ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट वीडियो। उम्मीद करता हूं आपका वीडियो आपको इंपॉर्टेंट है, आपको पसंद आया होगा। आप अपने दोस्तों तक शेयर कर सकते हैं और अपना एक लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.